नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का आज के इस वीडियो लेक्चर में। और प्यारे साथियों, अपन Rpsc 1st Grade में हिस्ट्री, जीके में हिस्ट्री में भक्ति आंदोलन को पढ़ रहे थे, जिसमें साथियों आज अपन सूरदास जी और वल्लभाचार्य को पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए सूरदास जी के लिए काफ़ी सारी कहानियाँ हैं इनके जन्म से संबंधित भी, और जो मुख्य रूप से हम मान सकते हैं, बाकी ये कंफर्म नहीं है साथियों, अलग-अलग विद्वान अलग-अलग चीज़ें मानते हैं, तो जन्म से संबंधित तो प्रश्न इनसे बनना मुश्किल है। ठीक है, लेकिन फिर भी आप थोड़ा ध्यान में रख सकते हैं कि इनका जन्म जो वो 1478 में आगरा मथुरा मार्ग पर दिल्ली के निकट सीही नामक गांव में हुआ है। ठीक है, इनके पिता साथियों रामदास थे और बचपन का जो इनका नाम था सूरदास जी का वो मदन मोहन था। ठीक है, तो मदन मोहन से याद रख सकते हैं। मोहन किसको बोलते हैं साथियों? श्री कृष्ण को बोलते हैं। तो जो सूरदास जी जो थे वो एक प्रकार से सगुण भक्ति धारा के, कृष्ण भक्ति के एक प्रकार, यानी कि कृष्ण जी के भक्त थे और सगुण भक्ति धारा के थे। ठीक है, यानी मूर्ति पूजा में एक प्रकार से विश्वास रखने वाले थे। ठीक है, भगवान श्री कृष्ण के भक्त थे साथियों, ये भी आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रखें। ठीक है, और इसके अलावा सूरदास जी को हिंदी साहित्य का सूर्य माना जाता है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, याद कर लीजिएगा, आप नोट कर लीजिए इसको कि हिंदी साहित्य का सूर्य किसे माना जाता है। तो सूर्य जो वो हिंदी साहित्य का सूरदास जी को माना जाता है। मित्रों, सु से सूर्य और सु से सूरदास जी याद रख सकते हैं। ठीक है, ये प्रश्न पूछा जा चुका है और पूछा आगे भी जा सकता है। ठीक है, तो इसको ज़रूर ध्यान में रखें। इसके अलावा जो सूरदास जी का काव्य है, उसकी जो, जो पूरा का पूरा संपूर्ण काव्य जो है इनका ना, वो सारा का सारा ब्रज भाषा में, कौन सी भाषा में है मित्रों? ब्रज भाषा में इनका जो वो काव्य है। ये भी आप याद रखें कि सूरदास जी का जो काव्य है वो किस भाषा में है, तो मित्रों ब्रज भाषा में रहेगा। ठीक है, अकबर और जहांगीर के समकालीन थे, यानी कि जब अकबर और जहांगीर शासक हुआ करते थे उस समय के जो थे ये माने गए हैं। ठीक है, इनके जो प्रमुख ग्रंथ हैं उनमें तीन ग्रंथ हैं, एक है सूर सागर, दूसरा सुर सारावली और तीसरा साहित्य लहरी। ठीक है, सुर सागर सबसे प्रसिद्ध इनकी रचना माना जाता है जो अकबर के समय में इनके द्वारा रची गई थी। इसके अलावा सुर सारावली और साहित्य लहरी भी इनकी प्रमुख रच-, रचनाएं हैं साथियों। ठीक है, सूरदास जी के लिए कहा जाता है कि ये बचपन से अंधे थे, है ना, लेकिन इसी के संदर्भ में कुछ अन्य जो विद्वान हैं वो ये भी मानते हैं कि ये एक दिन नदी के किनारे थे, ठीक है, सुबह सुबह गए थे और वहाँ किसी बहुत ही सुंदर कन्या को इन्होंने स्नान करते हुए देख लिया और उनसे जो वो एक प्रकार से इनको प्रेम हो गया, क्योंकि ये नदी के किनारे जाया करते थे कविताएं वगैरह लिखने के लिए। जैसे नदी में जो वो लहरें उफान लेती हैं, उसी प्रकार उनको लगता था कि लहरों को देखकर उनके दिमाग में भी अलग अलग विचार जन्म लेते हैं, उफान पे आते हैं लहरों के समान, ठीक है, जिससे वो रचना कर पाते हैं। तो वहाँ उन्होंने इस स्त्री को देखा, फिर उससे बातचीत होने लगी इनकी, ठीक है, प्रेम दोनों के बीच हुआ। उसके बाद में शादी तक बात गई, लेकिन लास्ट में क्या हुआ कि जो देवी थी जिनकी एक प्रकार से जिनसे इनका प्रेम हुआ, उनका विवाह किसी अन्य के साथ हो गया, जिससे सूरदास जी बहुत एक प्रकार से दुखी हो गए, है ना। और वियोग में मान लीजिए या दुखी होकर के मान लीजिए श्री कृष्ण जी के मंदिर में इन्होंने जाकर के अपनी दोनों आंखें फोड़ ली कि अब ये संसार मेरे देखने योग्य बचा ही नहीं है, ठीक है। तो इस तरह की कहानियाँ भी हैं, लेकिन यहाँ से प्रश्न नहीं बनता, बस आपको थोड़ा सा बताया मैंने। तो ये यहाँ पर आपका साथियों रहेगा सूरदास जी के बारे में, अगर इतना आप ये ध्यान में रखते हैं तो काफ़ी है, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि REET 2022 के लिए साथियों, जो कि एक पात्रता परीक्षा होने वाली है, उसके लिए ONLINE Course लॉन्च किया जा चुका है, आप ले सकते हैं। हमारे एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा साथ ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां जाकर के आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और कोर्स को ले सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें और बात करते हैं वल्लभाचार्य की। तो देखिए वल्लभाचार्य जी का जन्म जो है वो चौदह सौ उन्यासी में हुआ और पंद्रह सौ इकतीस, सॉरी चौदह सौ उन्यासी से पंद्रह सौ इकतीस, ठीक है, ये इनका माना जाता है साथियों। भाई चौदह सौ उन्यासी के आसपास भी मानते हैं और पंद्रह सौ इकतीस, अलग अलग विचारधाराएं हैं, सीधी सी बात तो यही है। तो प्रश्न तो यहाँ से बनना है नहीं, लेकिन ऐसे पूछ लिया जाता है कि वल्लभाचार्य का जन्म हुआ है ना, तो ये हुआ था साथियों तेलंगाना के ब्राह्मण परिवार में। ये आप ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रख सकते हैं कि तेलंगाना के एक ब्राह्मण परिवार में प्यारे साथियों इनका जो वो जन्म हुआ था वल्लभाचार्य जी का। और इनका जो जन्म है वो मूल रूप से आप चौदह सौ उन्यासी ईस्वी को इसको आप माने, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान में रखें, ठीक है साथियों। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करें, देखिए इनका जो मत था वो शुद्धाद्वैतवाद माना जाता है। शुद्धाद्वैतवाद यानी कि इन्होंने ईश्वर के शुद्ध रूप की जो वो साथियों पूजा की। और शुद्ध रूप कौन सा होता है साथियों? बाल रूप होता है, है ना, यानी कि छोटे बच्चे का रूप। और वो रूप किसका था साथियों? श्री कृष्ण जी का था, है ना। तो श्री कृष्ण के बाल रूप की इन्होंने पूजा की है साथियों, ये याद रखिएगा। ये एक प्रकार से समकालीन के शासक थे विजयनगर के, विजयनगर प्रथम हिंदू साम्राज्य था साथियों। विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय के समय वैष्णव संप्रदाय की इन्होंने साथियों वल्लभाचार्य ने जो वो स्थापना की थी। कृष्णदेव राय के राय के समय इन्होंने दो ग्रंथ लिखे थे, एक था सुबोधिनी और दूसरा था सिद्धांत रहस्य, ठीक है।
इन्होंने श्री कृष्ण के बाल रूप की पूजा की, वह इसे ही शुद्ध माना, इसीलिए इनका जो मत कहलाता है वो शुद्धाद्वैतवाद कहलाता है। इन्होंने श्रीनाथ जी के रूप में जो वो साथियों श्री कृष्ण की पूजा की और वृंदावन में श्रीनाथ जी का भव्य मंदिर बनवाया व उनकी मूर्ति मूर्ति स्थापित की। औरंगजेब के समय यह मूर्ति उदयपुर पहुंचा दी गई, जिसे बाद में नाथ द्वारा राजसमंद में स्थापित किया गया। क्यों पहुंचा दी गई? क्योंकि देखिए औरंगजेब ने एक प्रकार से मूर्तियों को तोड़ने का आदेश जो वो साथियों दे दिया था, मंदिरों को बहुत तोड़वाया था इन्होंने। एक प्रकार से ये मान सकते हैं कि मंदिरों को तोड़वाने का जो ठेका ले लिया था वो औरंगजेब ने ले लिया था। लगभग काफ़ी सारे मंदिर इन्होंने तोड़वाए थे। तो इसी वजह से साथियों वृंदावन में श्रीनाथ जी का जो भव्य मंदिर एक जो श्रीनाथ जी के रूप में इन्होंने पूजा की और इन्होंने जो है वृंदावन में श्रीनाथ जी का भव्य मंदिर बनवाया और उनकी मूर्ति स्थापित की। औरंगजेब के समय यह मूर्ति जो वो साथियों कहाँ पहुँचा दी गई? उदयपुर पहुँचा दी गई थी, क्योंकि मंदिरों को जो वो औरंगजेब ने तोड़ना स्टार्ट करवा दिया था, जिसे बाद में नाथ द्वारा राजसमंद में स्थापित किया गया था। सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में औरंगजेब ने मूर्तियाँ तोड़ने का आदेश जारी किया। राज सिंह जो मेवाड़ के साथी उस समय के शासक थे, राज सिंह के समय इनके पुत्र विट्ठल यह मूर्ति उदयपुर लाए थे। किसके पुत्र हैं विट्ठल? साथियों विट्ठल जो है वो वल्लभाचार्य के पुत्र हैं, ठीक है। वो जो वो उदयपुर लेकर के आए थे इस मूर्ति को, आपके श्रीनाथ जी की मूर्ति को। रुद्र संप्रदाय की स्थापना जो वो साथियों वल्लभाचार्य जी के द्वारा की गई और रुद्र संप्रदाय के अनुयायी जो वो पुष्टि मार्ग और भक्ति मार्ग में विश्वास रखते हैं, ठीक है। तो ये वल्लभाचार्य जी से महत्वपूर्ण कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा अगर बात की जाए साथियों तो विट्ठलनाथ ने अष्ट अष्टछाप मंडली की स्थापना साथियों की थी और अष्टछाप मंडली यानी जिन्होंने कृष्ण भक्ति का अपनी रचनाओं के माध्यम से सर्वसाधारण में प्रचार किया वो है साथियों अष्टमंडली। यानी कि अष्टमंडली में जो लोग थे उन्होंने जो एक प्रकार से कृष्ण भक्ति की जो उनकी रचना थी उनका एक प्रकार से सर्वसाधारण में प्रचार प्रसार जो वो किया गया इनके द्वारा। तो इनमें वल्लभाचार्य के चार शिष्य थे और विट्ठलनाथ यानी वल्लभाचार्य के जो पुत्र थे विट्ठलनाथ, इनके भी चार शिष्य थे। नाम यहाँ लिखे नहीं गए, भूल गया था मैं लिखना, चलिए अब लिख देता हूँ कि वल्लभाचार्य के जो शिष्य थे वो तो एक थे, पहले जो वल्लभाचार्य के शिष्य थे वो थे आपके कुमन दास, ठीक है, कुमन दास, ठीक है। दूसरे जो वल्लभाचार्य के शिष्य थे वो थे सूरदास, सूर, एक मिनट, सूरदास, ठीक है साथियों। इसके अलावा तीसरे शिष्य थे परमानंद दास, परमानंद दास, ठीक है, हाँ जी। और जो वल्लभाचार्य के चौथे शिष्य थे और अष्टछाप में थे वो थे कृष्णदास, कृष्णदास, ठीक है साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विट्ठल दास जी के शिष्यों के बारे में। तो उनमें आपके पहले थे गोविंद स्वामी, गोविंद स्वामी। इसके बाद में छित स्वामी, छित स्वामी, छित स्वामी के बाद चतुर्भुज दास, चतुर्भुज दास थे, ठीक है, ये भी विट्ठलनाथ के शिष्य थे। और चौथे थे नंददास, ये भी जो वो विट्ठलनाथ के शिष्य थे, ठीक है, और विट्ठलनाथ वल्लभाचार्य के बेटे थे, ठीक है साथियों। तो इस अष्टछाप मंडली में जिन्होंने एक प्रकार से कृष्ण भक्ति को प्रचार जनसाधारण में पहुंचाया, उस अष्टछाप मंडल मंडली में आठ व्यक्ति थे, जिनमें चार वल्लभाचार्य के शिष्य और चार वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ के शिष्य थे, ठीक है, जिनके नाम इस प्रकार से आपको मैंने बता दिए हैं। बाकी वल्लभाचार्य और सूरदास जी में इतना जो जो कुछ महत्वपूर्ण था वो मैंने आपको बता दिया साथियों। उम्मीद करूँगा आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और हम मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में एक और शानदार महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।